CID की टीम ने दो साइबर अपराधियों को गिरफतार किया है। गिरफतार अपराधियों का नाम विश्णू और नारायन है। विश्णू जामकारा जिले का रहने वाला है, वही नारायन देवघर का रहने वाला है। गिरफ्त में आयस साइबर अपराधिए ने अर्गवा थानरशेत्र के रहने वाले रतनलाल गुपता से विज्लीबिल भुठान करने के नाम पर 3 लाट की ठगी खी। साइबर अपराधियों ने रतनलाल को क्विक सपोर्ट एप इंस्टॉल इंस्टॉल करने के लिए कहा और बताया कि इस एप के माध्यम से आपके विजली बिल्का भुटान हो जाएगा रतनलाल जैसे ही इस एप को इंस्टॉल किये उनके खाते से कुल 30 लाध उपय की निकासी कर ली गई इस मामले को लेकर साइबर थाने में कात्मी की दर्ज कराई गई कात्मी की दर्ज करने के बाद CID की टीम ने मामले की चार्च करते हुए दो साइबर अपराभियों को गिरफतार किया अप बेसिकली आपके मुबाइल को हैक करने का अप था उस एप को ये लोग जैसे ही डाउनलोड किया तो आपका मुबाइल में जो भी हरकत होगी तो उस सारा स्क्रीन टाइमर में वो सेव होती है कि वाटवर आपका इमेल, पासवर्ड जो भी आप मुबाइल में यूज कर रहे हैं एवरिटिंग देके सिट अन वाच फिर उदर से आप सिंबॉलिकली एक मनी ट्रैंसफर कराने के लिए बोला फिर मनी ट्रैंसफर कराने के बाद उनका ओनलाइन एकाउंट का अकाउंट नेम और पासवर्ड जैसे मिल जाता है फिर उसके आदार पर ये लोग उनके एकाउंट को फिर एक्सेस करके मतलब चीटेड अराउंड तीन लाक रुपया जो है उस हमारा विक्टिम के साथ जो है टगा है यह मोडर्स अपरेंडी पिछले जून जुलै ऑगस्त में बहुत रहत पहमाने पेज चल रहा था इसमें हम लोग इन फैक्ट अभी तक पचास से उपर क्रिमिनल्स को विबन जि से अल्रेडी हम लोग अरेस्ट करके बेजे हुए तो इसी मौके पर हम सब को यह भी बताना चाहेंगे कि इस टाइप का कोई भी मैसेज़ आएगा तो हम लोगों का जेबी वीनल के माधियम से हेल्प लाइन टॉल फ्री हेल्प लाइन भी दिया हुआ है उदर सीधा कॉल कर कर सकते हैं अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले